Kisan credit card yojana दो हज़ार बीस में मोदी सरकार गरीब किसानों को देगी दो लाख रुपए तक का लोन। जाने कैसे करें इस योजना में आवेदन। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस तीर के निशान से हमारे वीडियो को शेयर करें व्हाट्सएप और फेसबुक सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं। पीएम kisan credit card क्या है, KCC के फायदे और इस पर लोन लेने का तरीका क्या है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel D K two news में। नई दिल्ली, kisan cradit card yojana दो हज़ार बीस किसानों के लिए लोन लेना होगा काफ़ी आसान। किसानों को बड़ी राहत देने के लिए सरकार ने kisan credit card KCC की शुरुआत की है। kisan credit card scheme के जरिए किसानों को खेती से जुड़ी चीज़ों के लिए कर्ज मुहैया कराया जाता है। इन कार्ड के जरिए कर्ज लेना काफ़ी सस्ता हो गया है। किसान क्रेडिट कार्ड को पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम के साथ जोड़ा गया है। हाल ही में बीते महीनों में किसानों की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने ऐलान किया था कि देश के दो पॉइंट पाँच करोड़ किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड मुहैया कराया जाएगा। इनके जरिए दो लाख करोड़ रुपए तक की राशि दी जाएगी। किसानों के लिए हुई लोन। किसान रथ ऐप, जाने क्या है इसके फायदे। kisan cradit card yojana दो हज़ार बीस सरकार ने पिछले दो महीने में ही पच्चीस लाख किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड जारी कर दिए हैं। सरकार kisan credit card KCC के जरिए लोन भी लेना किसानों के लिए सस्ता कर दिया है या आसान कर दिया है। लेकिन आखिर ये किसान क्रेडिट कार्ड है क्या और इसे समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप किसान हैं और, और अब तक kisan credit card के लिए अप्लाई नहीं किया है तो इसके बारे में जानकारी जरूर देखें। किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के जरिए किसानों को खेती से जुड़े काम के लिए कर्ज दिया जाता है। कार्ड के जरिए कर्ज लेना काफ़ी सस्ता हो गया है। Kisan credit card P M Kisan Samman Nidhi scheme के साथ जोड़ा गया है। जाने क्या है किसान क्रेडिट कार्ड। सबसे पहले तो आपको बता दें कि kisan credit card KCC को बैंक द्वारा जारी किया जाता है। किसान क्रेडिट कार्ड केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजना है जिसे साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू किया गया था। इसे किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत नाबार्ड और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मिलकर की थी। वर्तमान में देश के छह पॉइंट बयानवे करोड़ किसानों के पास किसान क्रेडिट कार्ड है। सरकार का मकसद है किसानों को खेती से जुड़ी चीज़ों जैसे खाद, बीज, कीटनाशक इत्यादि की खरीद करने के लिए कर्ज उपलब्ध कराना। इसके साथ ही दूसरा मकसद किसानों को साहूकार से कर्ज लेने की जरूरत न पड़े जो मनमाने ब्याज की वसूली करते हैं। Kisan credit card K C C scheme के तहत लिया जाने वाला कर्ज दो से चार प्रतिशत तक सस्ता होता है, लेकिन इसके लिए लोन के समय कुछ समय पर चुका देना चाहिए।
ऐसे करें किसान क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई। kisan credit card का फॉर्म डाउनलोड करने के लिए आपको इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसकी आधिकारिक वेबसाइट है H T T P P M Kisan dot government dot in. Tab की दाईं तरफ download kisan credit card form का विकल्प दिखाई देगा। इस फॉर्म में सारी जानकारी सही सही भरनी होगी और दस्तावेजों के साथ अटैच करना होगा। इस फॉर्म में आपको अपनी ज़मीन के दस्तावेज, फसल के डिटेल समेत कई जानकारी भरनी होगी और ये भी सत्यापित करना होगा कि आपने कोई दूसरा कार्ड नहीं बनवाया हो। इसके साथ ही आप किसी कोऑपरेटिव बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में जाकर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नज़दीकी बैंक में जाकर जमा कर सकते हैं। सरकार ने कार्ड की वैलिडिटी पाँच साल के लिए बढ़ा दी है। लोन देने से पहले बैंक करते हैं किसान का वेरिफिकेशन। इसमें देखा जाता है कि वो किसान भी है जो इसमें देखा जाता है कि वो किसान है भी या नहीं। फिर इसका जो राजस्व रिकॉर्ड चेक किया जाता है। पहचान के लिए आधार, पेन और फोटो ली जाती है। इसके बाद आप एक एफिडेविट लिया जाता है कि किसी और बैंक पर तो बकाया नहीं है। सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड बनवाने पर लगने वाले फीस और चार्ज में भी छूट दी है। दरअसल KCC बनवाने में दो से पाँच हजार रुपये तक का खर्च आता है। सरकार के निर्देश पर इंडियन बैंक एसोसिएशन ने एडवाइजरी जारी कर बैंकों से फीस और चार्ज में छूट देने को कहा है।
kisan cradit card yojana दो हज़ार बीस को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि आने वाले वीडियो में हम इस योजना के बारे में आपको और जानकारी दे सके। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।